दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों मार्गदर्शन राजनीति विज्ञान के अंतर्गत आज की वीडियो में प्रस्तुत है विभिन्न परीक्षाओं के लिए उपयोगी राजनीति विज्ञान अथवा नागरिक शास्त्र के महत्वपूर्ण प्रश्नों का संग्रह, जो आपके आगामी परीक्षाओं जैसे LT grade, TGT, PGT, government inter college प्रवक्ता, गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज, उच्चतर शिक्षा असिस्टेंट प्रोफेसर, केंद्रीय विद्यालय संगठन, दिल्ली अधीनस्थ सेवा प्रवक्ता परीक्षा और नेट JRF राजनीति विज्ञान के लिए बहुत ही उपयोगी है। दोस्तों ये जो सेट है प्रश्नों का, ये भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का है। तो एक प्रकार से ये राजनीति विज्ञान और नागरिक शास्त्र के साथ साथ सामान्य अध्ययन के आधुनिक भारत के इतिहास खंड के लिए भी बहुत ही उपयोगी है। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज की वीडियो का जो पहला प्रश्न है, देखिए, सर्वप्रथम किसने अपने लेखन के माध्यम से स्वराज की मांग उठाई थी? तो सही उत्तर है स्वामी दयानंद सरस्वती ने। दोस्तों स्वामी दयानंद सरस्वती ने अपने लेखन के माध्यम से सबसे पहले स्वराज की मांग उठाई थी। अगला प्रश्न है दोस्तों, पत्रकार के रूप में अपने कर्तव्यों के अनुपालन के लिए सर्वप्रथम किस भारतीय को जेल भेजा गया था? तो ये थे लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक को। अगला प्रश्न है दोस्तों, Indian politics since the mutiny नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो सही उत्तर है सी वाई चिंतामणि। दोस्तों सी वाई चिंतामणि ब्रिटिश भारत में यूनाइटेड प्रोविंस के जो है शिक्षा मंत्री भी रहे थे और उनकी पुस्तक है Indian politics since the mutiny. अगला प्रश्न है दोस्तों, the history of the Indian National Congress के लेखक कौन हैं? तो doctor Pattabhi Sitaramayya history of the Indian National Congress पुस्तक के लेखक हैं। अगला प्रश्न है, कौन कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी से संबंधित नहीं था? तो आपके लिए प्रश्न है कि कांग्रेस समाजवादी दल से संबंधित कौन-कौन से नेता थे, उनमें से कौन नहीं था? पंडित गोविंद बल्लभ पंत नहीं थे। आपको बताना है कि कांग्रेस समाजवादी दल के प्रमुख नेताओं में कौन थे। अगला प्रश्न है, कौन होम रूल मूवमेंट से संबंधित था? तो बाल गंगाधर तिलक की होम रूल मूवमेंट थी और एक थी श्रीमती एनी बेसेंट की। अगला प्रश्न है दोस्तों, किसने प्रथम गोलमेज सम्मेलन के संबंध में कहा कि सम्मेलन ने भारत को दो कड़वी गोलियां रक्षोपाय और संघ प्रदान की, जिन्हें खाद्य बनाने हेतु उत्तरदायित्व रूपी शक्कर में लपेट दिया गया? तो ये प्रथम गोलमेज सम्मेलन के संबंध में नेताजी सुभाष चंद्र बोस का कथन है। अगला प्रश्न है कि यदि हम मेढक की तरह वर्ष में एक बार टर टर करेंगे तो हमें अपने प्रयास में कोई सफलता प्राप्त नहीं होगी, ये कथन किसका है? तो ये कथन बाल गंगाधर तिलक का है। इन्होंने कांग्रेस के वार्षिक अधिवेशन के बारे में कहा था कि यदि हम मेढक की तरह वर्ष में एक बार टर टर करेंगे तो हमें अपने प्रयास में कोई सफलता नहीं मिलेगी।
अगला प्रश्न है कि यदि ईश्वर अस्पृश्यता को सहन करते हैं तो मैं ईश्वर के रूप में उन्हें कदापि स्वीकार नहीं करूंगा, ये किसका कथन है? तो ये लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक का कथन है कि यदि ईश्वर अस्पृश्यता को सहन करते हैं तो मैं ईश्वर के रूप में उन्हें कदापि स्वीकार नहीं करूंगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत के संसदीय इतिहास में प्रथम बहिर्गमन का नेतृत्व किसने किया था? तो फिरोज शाह मेहता ने। और अगला प्रश्न एक कथन है कि एक अच्छी सरकार कभी भी स्वशासन के लिए एक अच्छा अनुकल्प नहीं थी, ये कथन किसका है? तो स्वामी दयानंद सरस्वती। दोस्तों, दयानंद सरस्वती ने स्वशासन को ही सर्वोत्तम आधार या सर्वोत्तम विकल्प माना है और इसीलिए कहते हैं कि एक अच्छी सरकार कभी भी स्वशासन के लिए अच्छा अनुकल्प नहीं था। अगला प्रश्न है दोस्तों कि ब्रिटिश मंत्रिमंडल में भारत के लिए राज्य सचिव का पद कब शामिल किया गया था? तो 1861 ईस्वी में। और अगला प्रश्न है कि इस अधिनियम के अंतर्गत एक नियंत्रण बोर्ड की स्थापना का प्रावधान किया गया था, जिसके द्वारा ब्रिटिश सरकार भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी के दीवानी, सैनिक और राजस्व संबंधी मामलों पर अपना पूर्ण नियंत्रण स्थापित कर सकती थी। तो ये था सत्रह सौ चौरासी का पिट्स इंडिया एक्ट। अगला प्रश्न है दोस्तों, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का प्रारंभ कहाँ पे हुआ था? तो मेरठ से हुआ था। और अगला प्रश्न है कि किस एक्ट द्वारा पहली बार केंद्रीय और प्रांतीय विधान परिषदों में कुछ गैर सरकारी सदस्यों के निर्वाचन की व्यवस्था की गई थी? तो ये अधिनियम था भारत परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे और इसके द्वारा केंद्रीय और प्रांतीय विधान परिषदों में गैर सरकारी सदस्यों के निर्वाचन की व्यवस्था भी की गई थी। अगला प्रश्न है दोस्तों, स्वदेशी आंदोलन का आरंभ कब हुआ था? तो बंगाल विभाजन के विरोध स्वरूप इसके आंदोलन के समय स्वदेशी आंदोलन का प्रारंभ भी हुआ था। भारत में स्वदेशी आंदोलन कब प्रारंभ किया गया था? तो 1905 में, और 1905 में लॉर्ड कर्जन के समय में बंगाल विभाजन हुआ था और इसी समय स्वदेशी आंदोलन भी प्रारंभ हुआ था। अगला प्रश्न है, सांप्रदायिक मताधिकार भारत में कब प्रस्तावित किया गया? तो 1909 के अधिनियम द्वारा भारत में सांप्रदायिक मताधिकार का जो है प्रस्तावित किया गया था। अगला प्रश्न है, भारतीय अशांति का जनक किसे कहा गया है? दोस्तों, लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक को भारतीय अशांति का जनक कहा गया है। अगला प्रश्न है, भारत के लिए एकमात्र आशा जनसामान्य से है, उच्च वर्ग तो शारीरिक और नैतिक दोनों दृष्टि से मृत है, ये कथन किसका है? तो ये स्वामी विवेकानंद का कथन है कि भारत के लिए एकमात्र आशा जन सामान्य से है, उच्च वर्ग शारीरिक और नैतिक दोनों दृष्टि से मृत है। अगला प्रश्न है, लंदन में इंडियन होम रूल सोसाइटी का गठन किया गया किसके द्वारा? तो श्यामजी कृष्ण वर्मा के द्वारा।
और अगला प्रश्न है, मुस्लिम लीग ने कब स्वशासन को अपने एक लक्ष्य के रूप में स्वीकार किया था? तो 1912 ईस्वी में। अगला प्रश्न देखिए, एक कथन है कि मेरी नीति जब से मैं भारत आया हूँ कांग्रेस को नपुंसक बनाना रही है, ये कथन किसका है? तो ये लॉर्ड कर्जन का कथन है जो कहता था कि मेरी नीति जब से मैं भारत आया हूँ कांग्रेस को नपुंसक बनाने की रही है। अगला प्रश्न है, गदर पार्टी की स्थापना किसने की या गदर पार्टी के संस्थापक कौन थे? तो लाला हरदयाल। और गदर पार्टी की स्थापना कब हुई थी, कहाँ हुई थी, तो इसके बारे में आपको बताना है। अगला प्रश्न है, कांग्रेस और मुस्लिम लीग ने लखनऊ पैक्ट यानी लखनऊ समझौते पर कब हस्ताक्षर किए थे? तो 1916 में। और अगला प्रश्न है, भारत के लिए उच्चायुक्त के पद का सृजन कब किया गया था? तो याद रखिएगा दोस्तों, 1919 के अधिनियम के अंतर्गत भारत के लिए उच्चायुक्त के पद का सृजन किया गया था। अगला प्रश्न है 1919 के जलियांवाला बाग की जांच के लिए जो समिति गठित की गई उसका क्या नाम था? तो ये हंटर कमेटी थी। और अगला प्रश्न है दोस्तों, लाल बाल और पाल त्रिगुट जो है ये जो चरमपंथी या उग्रपंथी दल के नेता माने जाते थे, इनके त्रिगुट का कौन सा व्यक्ति भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष हुआ था? तो ये लाला लाजपत राय थे जो कांग्रेस के विशेष अधिवेशन के अध्यक्ष बने थे। तो लाल बाल पाल में से केवल लाला लाजपत राय एक बार कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे। अगला प्रश्न है, असहयोग आंदोलन के एजेंडा में कार्यक्रमों में से क्या शामिल नहीं था? तो दोस्तों, कानूनों की अवमानना जो है ये असहयोग आंदोलन के एजेंडा कार्यक्रम में शामिल नहीं था। अगला प्रश्न है, फरवरी 1922 में असहयोग आंदोलन के अचानक स्थगित किए जाने पर किसने ये टिप्पणी की थी कि जब जन उत्साह अपनी चरम सीमा पर पहुंच रहा था उस समय वापसी का आदेश देना एक राष्ट्रीय आपदा से कुछ कम नहीं था? ये कथन किसका है? तो ये सुभाष चंद्र बोस का कथन है। असहयोग आंदोलन में जब अचानक चौरी चौरा घटना जो 5 फरवरी 1922 को हुई थी दोस्तों, उसके बाद जब इसको अचानक स्थगित कर दिया गया तब सुभाष चंद्र बोस ने ये टिप्पणी की थी। अगला प्रश्न है, स्वराज दल की स्थापना का मुख्य मुद्दा क्या था? तो काउंसुलियों में प्रवेश स्वराज दल की स्थापना का मुख्य मुद्दा था। स्वराज पार्टी से संबंधित कौन थे? C R Das, Motilal Nehru, doctor B S Moonje और एम आर जयकर ये स्वराज पार्टी से संबंधित नेता थे। अगला प्रश्न है, जून 1924 में गठित शासन सुधार समिति यानी रिफॉर्म्स इंक्वायरी मुडीमैन कमेटी के सदस्य कौन थे आपको बताना है। तो ये थे मोहम्मद अली जिन्ना। और अगला प्रश्न है, जून 1922 में गठित सविनय अवज्ञा जांच समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो ये थे हकीम अजमल खां। ये देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों, हकीम अजमल खां सविनय अवज्ञा जांच समिति के अध्यक्ष थे।
अगला प्रश्न है, काउंसिल में प्रवेश के प्रश्न पर निम्नलिखित में से कौन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के परिवर्तनवादी वर्ग का सदस्य नहीं था? तो सरदार पटेल नहीं थे। और देखिए, चक्कर लगाने वाली देशभक्ति यानी पैट्रियाटिज्म इन लोकोमोशन शब्दावली का प्रयोग किसके लिए हुआ था? तो ये प्रयोग स्वराज पार्टी के लिए किया गया था, जिसे चक्कर लगाने वाली देशभक्ति कहा गया। अगला प्रश्न है, महात्मा गांधी कब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष चुने गए थे? तो एक बार 1924 में। अगला प्रश्न है दोस्तों, पूरे राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान गांधी जी ने मात्र एक कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। ये अधिवेशन आयोजित हुआ था बेलगांव में 1924 में। दोस्तों 1924 में केवल एक भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन रहा जिसकी अध्यक्षता महात्मा गांधी द्वारा की गई थी। अगला प्रश्न है, गांधी गांधी जी द्वारा चलाया गया बारदोली आंदोलन किसके विरुद्ध था? तो ये भूमि कर में अधिक वृद्धि के विरुद्ध था। अगला प्रश्न है, किस आंदोलन से गांधी जी संबंधित नहीं थे? तो देखिए, स्वदेशी आंदोलन 1905 में जो चला था उससे गांधी जी संबंधित नहीं थे। अगला प्रश्न है दोस्तों, देखिए नेहरू समिति रिपोर्ट में निम्नलिखित में से कौन एक संस्तुत नहीं की गई थी? तो सिंध एक मुस्लिम बहुल प्रांत होगा, ये नेहरू समिति रिपोर्ट में संस्तुत किया गया जो है कथन नहीं था। अगला प्रश्न है, कौन सा एक नेहरू समिति रिपोर्ट 1928 के स्रोत से भारत के संविधान में समाविष्ट किया गया है? तो ये मौलिक अधिकार। दोस्तों नेहरू समिति की रिपोर्ट 1928 में मौलिक अधिकारों का प्रावधान किया गया था और भारतीय संविधान में मौलिक अधिकार नेहरू समिति रिपोर्ट से जो है वहाँ से समाविष्ट हैं। अगला प्रश्न है, स्वतंत्र भारत के लिए संविधान का एक प्रारूप बनाने का प्रभावकारी प्रयास राष्ट्रवादियों ने किया था, जो दृष्टिगोचर होता है किसमें? तो नेहरू रिपोर्ट में। और अगला प्रश्न है, कांग्रेस ने अपने पूर्ण स्वराज के उद्देश्य को किस वर्ष निर्धारित किया था? ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों। कांग्रेस ने अपने पूर्ण स्वराज के उद्देश्य को किस वर्ष निर्धारित किया था? तो ये है 1929 में। दोस्तों यहाँ पर देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, 1929 के कांग्रेस अधिवेशन में पूर्ण स्वराज की मांग की गई थी। 31 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन में जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में प्रस्ताव पारित करके भारत के लिए पूर्ण स्वराज की मांग की थी। नेहरू ने कहा था कि हमारा लक्ष्य सिर्फ स्वाधीनता प्राप्त करना है, हमारे लिए स्वाधीनता है पूर्ण स्वतंत्रता। और इसी दिन रावी नदी के तट पर भारतीय स्वतंत्रता का या भारतीय स्वाधीनता का तिरंगा झंडा फहराया गया था। अगला प्रश्न है, भारत को पूर्ण आज़ादी और 26 जनवरी को स्वतंत्रता दिवस स्वीकार करने की मांग किसने की थी? तो जवाहरलाल नेहरू ने। और कांग्रेस द्वारा पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव स्वीकार किया गया था कब? जवाहरलाल नेहरू के सभापतित्व में।
अगला प्रश्न है दोस्तों, नमक कानून तोड़ने के लिए गांधी जी ने प्रसिद्ध दांडी यात्रा कब प्रारंभ की थी? 12 मार्च 1930 को। और किसने गांधी जी के नमक सत्याग्रह की तुलना नेपोलियन की पेरिस यात्रा से की थी? तो ये सुभाष चंद्र बोस ने। दोस्तों, नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने गांधी जी के नमक सत्याग्रह की तुलना नेपोलियन के पेरिस यात्रा से की थी। अगला प्रश्न है, भारत में एक पृथक स्वतंत्र मुस्लिम राज्य के विचार को सर्वप्रथम प्रस्तुत किया था किसने? मोहम्मद इकबाल ने। और लाहौर षड्यंत्र मुकदमे के परिणामस्वरूप किन व्यक्तियों को फांसी दी गई थी? तो ये थे सरदार भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु। अगला प्रश्न है दोस्तों 1932 के सांप्रदायिक पंचाट का किसने विरोध किया था? महात्मा गांधी ने। और कौन सा एक गांधी के स्वराज की अवधारणा है? तो दोस्तों, स्वशासन या होम रूल गांधी के स्वराज की अवधारणा है। अगला प्रश्न है दोस्तों, गांधी और नेहरू के विचारों में भिन्नता थी, किंतु वे जिस अवधारणा को स्वीकार करते थे वो कौन सी अवधारणा थी? वो था पंथ निरपेक्ष समाज की आवश्यकता। और गांधी और नेहरू दोनों ही पंथ निरपेक्ष समाज की आवश्यकता पर बल देते थे। अगला प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने एक राजनीतिक दल के रूप में कब कार्य करना प्रारंभ किया था? तो नागपुर अधिवेशन दिसंबर 1920 से भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने एक राजनीतिक दल के रूप में कार्य करना आरंभ किया था। अगला प्रश्न है, साइमन कमीशन के विरुद्ध विद्रोह प्रदर्शन के दौरान लाला लाजपत राय को गंभीर चोटें आईं, जिसके परिणामस्वरूप अंततः उनकी मृत्यु हो गई। ये घटना कहाँ पर घटी थी? तो ये लाहौर में घटित हुई थी। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत के लिए कम्युनल अवार्ड या सांप्रदायिक पंचाट की घोषणा किसने की थी? रैमजे मैकडोनाल्ड ने। और प्रांतीय स्वायत्तता का प्रावधान किसके अंतर्गत किया गया? दोस्तों 1935 के भारत सरकार अधिनियम के अंतर्गत प्रांतीय स्वायत्तता का प्रावधान किया गया था। अगला प्रश्न है 1936 में किसने कहा गांधीवाद जैसी कोई चीज नहीं है? तो ये महात्मा गांधी का स्वयं का कथन है। अगला प्रश्न है, भारत सरकार अधिनियम 1935 में निम्नलिखित में से क्या व्यवस्था की गई थी? तो अखिल भारतीय संघीय व्यवस्था का प्रबंध भारतीय सरकार अधिनियम 1935 में किया गया था। अगला प्रश्न है, संघ सरकार द्वारा राज्यों को आदेश देने का विचार भारत के संविधान निर्माताओं ने कहाँ से प्राप्त किया? तो 1935 के भारतीय शासन अधिनियम से। और किस अधिनियम या एक्ट को जवाहरलाल नेहरू ने दासता का चार्टर या गुलामी का घोषणा पत्र कहा था? तो ये भारत सरकार अधिनियम 1935 को जवाहरलाल नेहरू ने दासता का चार्टर कहा था।
अगला प्रश्न है दोस्तों, बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने स्वतंत्र मजदूर दल की स्थापना किस वर्ष की थी? तो यह वर्ष था 1936 में। और अगला प्रश्न है, भारत की संविधान सभा में अखिल भारतीय दलित वर्ग संघ के सदस्य के रूप में कौन शामिल हुए थे? तो ये थे जगजीवन राम। बाबू जगजीवन राम भारत की संविधान सभा में अखिल भारतीय दलित वर्ग संघ के सदस्य के रूप में शामिल हुए थे। अगला प्रश्न है दोस्तों, कांग्रेस के उन्नीस सौ उनतालीस के त्रिपुरी अधिवेशन में अध्यक्ष चुने जाने के बाद सुभाष चंद्र बोस ने तुरंत त्यागपत्र दे दिया था, क्यों? तो इसका कारण ये था कि कांग्रेस की कार्यकारिणी समिति के सदस्यों ने पद त्याग कर दिया था, इसलिए उन्नीस सौ उनतालीस में त्रिपुरी अधिवेशन के अध्यक्ष चुने जाने के बाद भी सुभाष चंद्र बोस ने इस अपने पद से त्यागपत्र दे दिया था। अगला प्रश्न है, मुस्लिम लीग ने मुक्ति दिवस कब मनाया था? तो 22 दिसंबर उन्नीस सौ उनतालीस को। और अगला प्रश्न है, अक्टूबर 1940 में गांधी जी द्वारा शुरू किया गया व्यक्तिगत सविनय अवज्ञा आंदोलन का प्रथम सत्याग्रही कौन था? तो ये थे आचार्य विनोबा भावे। अगला प्रश्न है दोस्तों, मुस्लिम लीग ने अलग राज्य पाकिस्तान के लिए सर्वप्रथम आवाज कब उठाई थी? तो 1940 में। और क्रिप्स मिशन किस वर्ष भारत आया था? 1942 में। अगला प्रश्न है दोस्तों, किसने क्रिप्स मिशन प्रस्ताव को पोस्ट डेटेड चेक या उत्तर दिनांकित चेक कहा था? तो महात्मा गांधी ने क्रिप्स प्रस्ताव को पोस्ट डेटेड चेक कहा था। संविधान सभा का गठन प्रस्तावित किया गया था किसके द्वारा? क्रिप्स मिशन के द्वारा। अगला प्रश्न है, भारत छोड़ो प्रस्ताव अखिल भारतीय कांग्रेस समिति द्वारा कब पारित किया गया? अगस्त 1942 में। और महात्मा गांधी द्वारा भारत छोड़ो आंदोलन किस वर्ष आरंभ किया गया था? तो ये 1942 में। भारत छोड़ो आंदोलन कब प्रारंभ हुआ था दोस्तों? 9 अगस्त 1942 को। और भारत छोड़ो का नारा किसने दिया था? तो भारत छोड़ो या क्विट इंडिया जो है, ये नारा यूसुफ मेहर अली द्वारा बनाया गया था। अगला प्रश्न है 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन की नायिका कौन थी? अरुणा आसफ अली। और अपने किस अधिवेशन में मुस्लिम लीग ने ये नारा दिया कि विभाजन करो और यहाँ से जाओ? तो ये उन्नीस के कराची अधिवेशन में मुस्लिम लीग ने डिवाइड एंड क्विट का नारा दिया था। अगला प्रश्न है, बेवेल योजना भारत के गवर्नर जनरल लॉर्ड वेवेल द्वारा कब सुझाई गई थी? 1945 में। कैबिनेट मिशन भारत कब आया था? तो 24 मार्च 1946 को कैबिनेट मिशन भारत आया था। अगला प्रश्न है, वह स्थान जहां नौसेना ने 1946 में भारत में ब्रिटिश शासन के विरुद्ध खुला विद्रोह किया था, तो वो मुंबई में। और अगला प्रश्न है, संविधान सभा की प्रथम बैठक की अध्यक्षता किसने की थी? डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा ने।
अगला प्रश्न है, भारत की संविधान निर्मात्री सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। और स्वतंत्र भारत की संविधान सभा के पहले चुने हुए अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। अगला प्रश्न है, अंतरिम सरकार जो जवाहरलाल नेहरू के नेतृत्व में बनी थी उसमें उनका सरकारी पद नाम क्या था? तो उनका नाम था उपराष्ट्रपति या वाइस प्रेसिडेंट। जो अंतरिम गवर्नमेंट बनी थी जवाहरलाल नेहरू के नेतृत्व में, उसमें उनका पद नाम वाइस प्रेसिडेंट था। इस वीडियो का आखिरी प्रश्न है दोस्तों, देखिए, भारतीय संविधान सभा की स्थापना कब की गई थी? तो 9 दिसंबर 1946 को भारतीय संविधान सभा गठित की गई थी। तो दोस्तों ये था आज का video. Margdarshan For Civil Services मेरे यानी अनुराग चौधरी के द्वारा संचालित किया जाता है, ताकि आप लोगों को परीक्षाओं की दृष्टि से उपयोगी और महत्वपूर्ण अध्ययन सामग्री और गाइडेंस मिल सके कि कहां से और किस तरह के प्रश्न तैयार किए जाएं ताकि अपनी परीक्षाओं में सफलता प्राप्त की जाए। दोस्तों हम हर वीडियो में वीडियो के दौरान आपसे एक या दो प्रश्न पूछते हैं जिनका उत्तर आपको कमेंट बॉक्स में देना होता है। हम इन्हीं कमेंट बॉक्स में कमेंट करने वाले अभ्यर्थियों में से कुछ अभ्यर्थियों को चयनित करेंगे जिन्हें हम Margdarshan For Civil Services की तरफ से पुरस्कृत करेंगे, उनको कुछ पुरस्कार भेजेंगे। उसके लिए अगली प्रक्रिया हम आपको बताएंगे। हम जब नाम सेलेक्ट कर लेंगे तो उनके नाम हम एक वीडियो में प्रसारित करेंगे। फिर उन अभ्यर्थियों को अपना ईमेल आईडी, एड्रेस और जो फ़ोन नंबर है देना होगा, उसी के आधार पर हम उनको अपनी तरफ से कुछ गिफ्ट देंगे। तो आप हमारे चैनल से जुड़े रहें। इसके लिए आप कमेंट बॉक्स में जो, उम, वीडियो के दौरान प्रश्न पूछे जाते हैं उनका उत्तर देते रहिए ताकि आपको प्रश्न पता चले और उसके आधार पर आप अपना उत्तर दें। फिर तब आप हमारे इस जो हमारा इस ये प्रोग्राम है, अ, Margdarshan For Civil Services का कुछ अभ्यर्थियों को पुरस्कृत करने का, तो इसमें आप शामिल हो सकेंगे। ये जो पुरस्कार योजना है दोस्तों आप लोगों के लिए, ये हर महीने, उम, एक डेट में हम घोषित करेंगे और उसी के आधार पर 10, 15, 20 अभ्यर्थियों को चयनित करके उनको पुरस्कार भेजेंगे। पुरस्कार क्या होगा ये हम नहीं बता रहे हैं, ये आपको मिलने के बाद ही आप बताइएगा कि पुरस्कार आपके लिए कैसा रहा और वो आपके लिए कितना फ़ायदेमंद रहा। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।